हेलो गाइस, आज मैं आपको Resistance band के साथ एक्सरसाइज करके दिखाने वाला हूं। अगर आपको ये एथलीट हैं चाहे जिम करते हैं, Legs exercise आप resistance band के साथ घर पर भी कर सकते हैं और ग्राउंड में तो आप कर ही सकते हैं। ये मेरे पास तीन बैंड है, इसमें एक हैवी है, एक मीडियम और एक लाइट है। अगर स्टार्टिंग आप कर रहे हैं आप बिल्कुल लाइट बैंड के साथ कर सकते हैं और हैवी आप जब थोड़े दिन आपको हो जाते हैं उससे आप कर सकते हैं। तो कौन सी एक्सरसाइज हम कर सकते हैं लेग्स की इन बैंड के साथ, वो मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। और अपर बॉडी की एक्सरसाइज Resistance band के साथ कौन सी होती है उसके लिए मैं पहले से चैनल में वीडियो बना चुका हूं, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगा उसका। तो अभी हम लेग्स की एक्सरसाइज शुरू करने लगे हैं इन बैंड्स के साथ। तो आइए शुरू करते हैं, देखिए कैसे मैं करता हूं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैं ये एक्सरसाइज कर रहा हूँ, टो के नीचे Resistance band रखा है, ऊपर की तरफ आपने स्ट्रेच करना है। ये आपकी थाई का जो अपर मसल होता है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। तो तीन सेट आप इस एक्सरसाइज के लगा सकते हैं और एक एक मिनट तक आपने स्ट्रेच करनी है, जितनी भी आपको एक्सरसाइज बता रहा हूँ। तो ये देखिए मैं किस तरह स्ट्रेच कर रहा हूँ। उसके बाद जो एक्सरसाइज आती है दिखने में सेम है, लेकिन उसमें मैंने बैंड अपने जो फिट का जो मेरे सेंटर पॉइंट है उसमें रखा हुआ है, आगे की तरफ स्ट्रेच कर रहा हूँ। तो ये भी आपके जो थाई का मसल है उसे स्ट्रॉन्ग करने के में बहुत मददगार साबित होती है। ये एक्सरसाइज आपकी जो हैमस्ट्रिंग है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। लेकिन थोड़ा बहुत वार्म अप ज़रूर कीजिए एक्सरसाइज करने से पहले, चाहे कोई भी एक्सरसाइज आपने करनी है वो वार्म अप करना बहुत ज़रूरी है। उसी तरह ये एक्सरसाइज भी हैमस्ट्रिंग को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बढ़िया एक्सरसाइज है और आपकी जो कोर है, आपका जो पेट है उसको भी स्ट्रॉन्ग करने के लिए अच्छी एक्सरसाइज है। उसके बाद ये आप इस तरह कर सकते हैं, अपनी टो के नीचे Resistance band आपने रखना है। तो ये जो एक्सरसाइज है आपकी जो हैमस्ट्रिंग है उसी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये एक्सरसाइज है, क्योंकि हैमस्ट्रिंग जो होती है बैक लिफ्ट जो हम पैर उठाते हैं रनिंग के टाइम, वो बहुत ज़रूरी होती है हैमस्ट्रिंग स्ट्रॉन्ग होना। तो उसके बाद ये एक्सरसाइज आपकी थाई का जो अपर मसल है उसे स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही बढ़िया एक्सरसाइज है और आपके घुटने को स्ट्रॉन्ग करने के लिए अच्छी एक्सरसाइज है। उसके बाद ये एक्सरसाइज आपके जो ग्रोइंस मसल है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए अच्छी एक्सरसाइज है। ग्रोइंस मसल के लिए बहुत सी एक्सरसाइज है। जो इससे अगली एक्सरसाइज है वो भी ग्रोइंस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए है। ठीक है, ये देखिए इस तरह आप अपने ग्रोइंस को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। एक बार आपने बेंड होना है, दूसरी बार अपने आप आपकी जो लेग है उसको आपने ऊपर की तरफ उठाना है। ठीक है दोस्तों, ये भी एक्सरसाइज आपने एक मिनट तक करनी है। तीन आप सेट लगा सकते हैं इस एक्सरसाइज के।
उसके बाद जो एक्सरसाइज आती है वो भी ग्रोइंस के लिए, उसमें आपने सिर्फ अपनी लेग्स को उठाना है और आपने आपकी जो एड़ियाँ वहाँ पर Resistance band आपने रखना है। तो Resistance band अगर आप अपनी एड़ियों के पास रखेंगे उससे ज़्यादा दम लगता है। उसके बाद ये एक्सरसाइज ग्रोइंस के लिए आ जाती है और आपके जो थाई के साइड मसल्स हैं उन्हें स्ट्रॉन्ग करने के लिए है और साथ में आपके जो कोर मसल्स हैं, आपका जो पेट है उसे स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही बढ़िया एक्सरसाइज है, क्योंकि कोर एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है आपकी बॉडी का ग्राउंड में बैलेंस बनाए रखने के लिए। इस एक्सरसाइज से भी कोर एक्सरसाइज भी आपकी हो जाती है, आपकी जो थाई का अपर मसल है वो भी स्ट्रॉन्ग होता है और प्लस आपके जो नी है उसे स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत बढ़िया एक्सरसाइज है। इस एक्सरसाइज के भी आप तीन सेट लगा सकते हैं। उसके बाद ये जो एक्सरसाइज है आपने घुटने के ऊपर थोड़ा Resistance band रखना है, इस तरह आपने स्ट्रेच करना है। ये एक्सरसाइज आपने याद रखना है, आपका जो हैवी सबसे Resistance band है उसके साथ एक्सरसाइज करनी है। घुटने के नीचे भी आप रख सकते हैं। ये डबल बैंड Resistance band मैं कर रखी है मैंने, एक Resistance band एड़ियों के पास है, दूसरा घुटने के ऊपर है। रनिंग आप ऐसे कर सकते हैं सिंगल बैंड के साथ भी। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो जल्दी आपसे नई वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए दोस्तों good bye, have a nice day.